Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस, जैसे कि सब्जेक्ट हमारे यहाँ पे चल रहा था human anatomy and physiology. तो देखिए हमारे जो सब्जेक्ट है D Pharma फर्स्ट ईयर का है अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस। तो इसमें जो हमारी स्टार्टिंग का चैप्टर फर्स्ट है, तो हम इसको यहाँ पे यूनिट वाइज करा रहे हैं। तो यूनिट और चैप्टर में यहाँ पे फिलहाल आप कंफ्यूज ना हो। तो हमारी जो यहाँ पे यूनिट फर्स्ट है ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है। सेकंड यूनिट हमारी यहाँ पे चल रही है। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ है, काफ़ी टाइम से इसके video lacture अपलोड नहीं हुए हैं, इसलिए हम आपको बता देते हैं किस तरह से यहाँ पे हम कवर कर रहे थे। जैसे हमारी सेकंड यूनिट है यहाँ पे cell और साथ में इसका स्ट्रक्चर, इसको हमने फुल डिटेल में आपको बता दिया था। अब हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे इसके कंपोनेंट और साथ में कंपोनेंट के फंक्शन। यहाँ पे टू कंपोनेंट पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, आई थिंक mitochondria और साथ में साइटोप्लाज्म वगैरह। तो अब यहाँ पे हम देखेंगे जो हमारे बचे हुए यहाँ पे ये कंपोनेंट है। थोड़ा सा हम आपको समझा देते चलिए। सेकंड यूनिट जो हमारे यहाँ पे हमने स्टार्ट की थी, हमने दूसरे मेथड से इसको आपको पढ़ाया था। तो इसकी डेफिनेशन वगैरह हमने पहले यहाँ पे डिस्कस कर ली थी। साथ में देखिए डिस्कस को पूरा ही सेल कर लिया था, बस ये कंपोनेंट रह रहा है। यहाँ पे देख लेते हैं इस डायग्राम को। अब हम डायग्राम क्यों देख रहे हैं दोबारा से, क्योंकि देखिए इसके अंदर के जो हमारे कंपोनेंट है इन्हीं को यहाँ पे हम स्टडी करने वाले हैं। तो थोड़ा सा हम देख लेते हैं, जैसे कि mitochondria, इसको हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी हमने देख लिया, साइटोप्लाज्म हमने यहाँ डिटेल में स्टडी कर लिया है। अब कुछ हमारे जो एक तरह से इससे अलग कंपोनेंट है, जैसे कि आज हम देखेंगे Golgi Bodies हमारी क्या होती हैं, साथ ही में लाइसोसोम, तो टू हमारे यहाँ पे मेन रहेंगे। और हमारे जैसे यहाँ पे स्मूथ endoplasmicreticulum ये हमारे रह रहा है, ribosome भी हम देखेंगे, साथ में न्यूक्लियस। तो ये कुछ हमारे रह गए जिनको फिलहाल हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए यहाँ Golgi Bodies हमारी क्या होती हैं, हिंदी में हम इनको कहते हैं गाल्जी काएँ, यानी it is also called Golgi apparatus. तो इनको Golgi Bodies और गोल्गी अपैरेटस दोनों नाम से फिलहाल यहाँ पे हम जानते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं the Golgi body comprises of folded and compressed membranous sacs piled upon each other. यानी एक तरह सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारी जो Golgi Bodies होती हैं, कंप्राइसिस मीन्स बनी होती है, ऑफ फोल्डेड मुड़ी हुई, एंड कंप्रेस्ड एक तरह से दबी हुई या चपटी, मेम्ब्रस सैक्स यानी थैलियों से, पिल्ड एक तरह से क्या होती है, नुकीली टाइप होती हैं सारी। जैसे कि यहाँ पे हम डायग्राम में देख सकते हैं, आई थिंक आपको अच्छे से समझ आएगा। क्या होती है हमारी जो यहाँ पे Golgi Bodies होती है, हमारी कंप्रेसिस बनी होती हैं, फोल्डेड यानी एक तरह से हम कह सकते हैं जो हमारी देख रहे हैं आप यहाँ पे मुड़ी हुई और साथ में कंप्रेस थोड़ी सी यहाँ पे दबी हुई टाइप में भी होती हैं। और एक तरह से देखिए क्या होता है, ये हमारी नुकीली टाइप में भी यहाँ पे होती हैं। तो इस तरह की हमारी पूरी ये संरचना कह सकते हैं, हमारा ये स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे Golgi body mainly found in eukaryotic cells. तो देखिए बॉडी में क्या होता है, टू टाइप की हमारी होती है, यूकैरियोटिक साथ में प्रोकैरियोटिक। आई थिंक आप इनको जानते होंगे, आगे इनमें डिफरेंट हम आपको समझा देंगे, बाद टाइम क्या होता है इसको पूछ लिया जाता है। एक तरह से यूकैरियोटिक cell जो होती है उनमें प्रेजेंट होती हैं और ये वर्क क्या करती हैं, दे मॉडिफाई, एक तरह से मॉडिफाई करने का वर्क करती है एंड ट्रांसपोर्ट, एक तरह से यानी सीधा सीधा हम कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट करने का और मॉडिफाई करने का वर्क करती हैं। किस चीज़ को, मॉलिक्यूल्स को। फ्रॉम कहाँ से, एक तरह से endoplasmicreticulum, ये हमारा आगे आएगा, हम इसको पढ़ेंगे टू their destination, यानी प्लाज्मिक जिसको शॉर्ट फॉर्म कह देते हैं ई आर। यहाँ से एक तरह से किसको, मॉलिक्यूल्स को पहुँचाने का वर्क करती हैं टू their destination, एक तरह से लोकेशन जहाँ पे उस मॉलिक्यूल को जाना है। नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं इसका स्ट्रक्चर।
The Golgi bodies consist of membrane bound stacks. एक तरह से सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारी कुछ झिल्ली नुमा संरचनाएं होती है, usually between four to eight, चार से आठ होती हैं। ये डिफरेंट हमारी क्वांटिटी यहाँ पे हो सकती है। कार्ड यहाँ पे सिस्टर्ना, जिसको एक तरह से सिस्टर्ना के नाम से भी यहाँ पे हम जानते हैं। साथ में सिंगुलर सिस्टर्ना भी हम यहाँ पे इसको कहते हैं। जैसे कि नॉर्मली हम देख सकते हैं क्या होती है हमारी फोर टू एट यहाँ पे क्या होती है, मतलब मेम्ब्रेन बाउंड यानी झिल्लीनुमा कुछ हमारी संरचनाएं होती हैं, जिनको यहाँ पे हम सिस्टर्ना के नाम से भी जानते हैं। Cisterna consist of flattened membrane, एक तरह से क्या होती है चपटी, यानी कह सकते हैं कुछ दबी हुई चपटी टाइप में क्या होती है हमारी ये मेम्ब्रेन बाउंड स्टैक्स होती हैं, जिनसे मिलकर एक तरह से हमारी ये बनी होती हैं। दैट कैरी गोल्गी एंजाइम, एक तरह कैरी करने क्या करती है यहाँ पे वर्क करती है। नेक्स्ट चलिए थर्ड पॉइंट यहाँ पे हम देख लेते हैं। Each cisternae stacks comprises four following functional group. Four हमारे फॉलोइंग फंक्शनल ग्रुप है जिनसे मिलकर एक तरह से हमारी ये बनी होती हैं, जो हमारी सिस्टर्नी होती हैं। फर्स्ट हम देख लेते हैं सिस गोल्जी नेटवर्क, सेकंड हमारा होता है मेडियल गोल्जी, थर्ड होता है ट्रांस गोल्जी, फोर्थ होता है यहाँ पे ट्रांस गोल्जी नेटवर्क। तो हमारे क्या होते हैं फोर ये फंक्शनल ग्रुप होते हैं। इसका डायग्राम तो आई थिंक आपने देख लिया, आपको पूरा समझ आ गया होगा। हमारा सिस फेस होता है जो इसकी तरह से फेस होता है, ये क्या होती है हमारी मुड़ी हुई एक तरह से झिल्लीनुमा संरचनाएं होती हैं। ये हमारे इनकमिंग ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स होता है, ये हमारी लूमन होती है, साथ ही में सेकेंडरी वेसिकल्स होता है, साथ ही हमारी क्या होती है न्यूली फॉर्मिंग। एक तरह से देखिए क्या है हमारी ये मोलिकुल्स है जिसको एक तरह से मॉडिफाई और ट्रांसपोर्ट करने का ये वर्क करती है। तो आई थिंक आपको अच्छे से समझ आया होगा। देन चलिए नेक्स्ट यहाँ पर हम देख लेते हैं इसके कुछ फंक्शंस जो हमारी Golgi Bodies होती है। जैसे कि it also called traffic police, इसको हम ट्रैफिक पुलिस के नाम से भी जानते हैं बिकॉज क्योंकि इट डायरेक्ट एक तरह से डायरेक्ट करने का वर्क करती है, सीधा सीधा कहे तो डायरेक्शन दिखाने का वर्क करती है। Proteins and lipid to their destination यानी उसकी लोकेशन को। सीधा सीधा जैसे हमने आपको बताया था एक तरह से जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वे उनको मॉडिफाई करती है, साथ ही में ट्रांसपोर्ट करने का वर्क करती है। तो मॉलिक्यूल एक तरह से किसके होते हैं, जो प्रोटीन वगैरह लिपिड होते हैं, इसी का हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं it help in sulphation of molecules, molecule के सल्फेशन में एक तरह से रोल होता है इसका। तो it help in phosphorylation of molecules, it help in synthesis of cell membrane, cell membrane के सिंथेसिस में एक तरह से वर्क करती है उसको बनाने में। Lysosomes और साथ ही में अदर ऑर्गेनल्स की सिंथेसिस में भी यहाँ पे ये मेन रोल यहाँ पे अदा करती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं फॉर्मेशन ऑफ स्पिंडल। स्पिंडल की फॉर्मेशन में एक तरह से मेन रोल अदा करती है। देखिए स्पिंडल हमारा होता है यहाँ पे तंतु यानी तंतु निर्माण में। जैसे कि the Golgi body is involve in the formation of mitotic होता है, साथ ही में मियोटिक होता है। इसको हम कहते हैं यहाँ पे अर्धसूत्री विभाजन, आपने पढ़ा हुआ ट्वेल्थ वगैरह में। साथ ही में इसको कहते हैं हम समसूत्री विभाजन। यहाँ पे जो स्पिंडल वगैरह होता है इसका निर्माण करने में एक तरह से ये मेन रोल अदा करती है, जो हमारी यहाँ पे Golgi Bodies होती हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एक्सक्रीशन ऑफ वाटर। एक्सक्रीशन को हिंदी में हम कहते हैं उत्सर्जन, यानी हमारी बॉडी में अगर हिसाब से ज़्यादा वाटर है तो उसको एक तरह से एक्सक्रीट करने का वर्क कौन करता है, जो हमारी Golgi Bodies होती हैं। यानी देखिए ये भी यहाँ पे वर्क करती है और भी हमारी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे वर्क करती हैं। जैसे कि these organelles help in excreting एक्सीसिंग यानी ज़्यादा अमाउंट में जो वाटर होता है उसको बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करने में एक तरह से ये हेल्प करती हैं। देन चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं Lysosomes, यानी Lysosomes हमारे क्या होते हैं, इसको हम बिल्कुल उसी पैटर्न में देखेंगे जैसे कि हमने भी Golgi Bodies को देखा। जैसे कि इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, लाइसोसोम ही कहते हैं। अब पहले हम देख लेते हैं हमारी जो cell होती है उसके अंदर कहाँ ये प्रेजेंट होते हैं। तो आप देख सकते हैं, देखिए हमारे cell का डायग्राम है, ये हमारे क्या होते हैं, यहाँ पे Lysosomes होते हैं। तो यहाँ पे हम आपको इसका मतलब जो स्ट्रक्चर है उसको थोड़ा सा अच्छा करके दिखाएंगे जिससे आपको डीपली समझ में आए। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं point to point. Lysosomes are membrane bounded cell organelles, यानी क्या होते हैं हमारे जो लाइसोसोम होते हैं मेम्ब्रेन बाउंडेड यानी मेम्ब्रेन से घिरे हुए क्या होते हैं, सेल ऑर्गेनल्स यानी कोशिकांग होते हैं। जैसे कि आप इसके डायग्राम में देख सकते हैं। देखिए क्या हमारा लाइसोसोम का डायग्राम है, ये क्या होती है एक तरह से हमारी मेम्ब्रेन है। तो एक तरह से क्या है मेम्ब्रेन बाउंडेड या क्या है यहाँ पे एक तरह से सेल ऑर्गेनल्स है। They are found in both plant and animal cell. देखिए हमारे जो क्या होते हैं Lysosomes होते हैं, ये एनिमल और प्लांट दोनों की cell में एक तरह से प्रेजेंट होते हैं। Mainly found in animal cell, एक तरह से मेनली कहाँ पे पाए जाते हैं, जो एनिमल cell होती हैं उसके अंदर। नेक्स्ट हम देख लेते हैं Lysosomes कंटेन डाइजेस्टिव एंजाइम, एक तरह से क्या करती है डाइजेस्टिव एंजाइम यहाँ पे कंटेन करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे क्या होते हैं हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं they may be used to destroy, एक तरह से इनका डिस्ट्रॉय करने में हम यूज़ कर सकते हैं किस चीज़ को, इनवेडिंग वायरस एंड बैक्टीरिया। कुछ हमारे ऐसे वायरस और बैक्टीरिया होते हैं एक तरह से जो cell को डैमेज करते हैं, यानी हमलावर कुछ वायरस और बैक्टीरिया, तो उनको डिस्ट्रॉय करने में भी एक तरह से ये यूज़ किए जाती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं if the cell is damage, मान लीजिए किसी रीजन से cell डैमेज हो गई तो बियॉन्ड रिपेयर उसको एक तरह से रिपेयर करने का वर्क करते हैं। साथ ही में lysosome can be help it to self destruct. देखिए क्या होता है एक तरह से रिपेयर करने का तो उसको वर्क करते हैं, लेकिन साथ में उसको डिस्ट्रॉय करने का भी यहाँ पे ये वर्क कर सकते हैं, यानी एबिलिटी रखते हैं उसको डिस्ट्रॉय करने की। अगर किसी तरीके से कुछ मतलब गलत हो रहा है, cell को डिस्ट्रॉय करने की ज़रूरत है, तो वहाँ पे डिस्ट्रॉय भी उसको कर सकते हैं। जैसे कि हम देख लेते हैं इन द प्रोसेस, ये जो हमारी पूरी प्रोसेस होती है इसको हम कहते हैं प्रोग्राम cell, यानी एक तरह से ऐसे इनको प्रोग्राम किया जाता है। अगर cell को मान लीजिए भाई डैमेज हो रहा है तो उसको रिपेयर भी कर देंगे, साथ ही में उनको डिस्ट्रॉय करने की भी एबिलिटी यहाँ पे ये रखते हैं, यानी सेल डेथ, और साथ ही में हम इसको कहते हैं एपोप्टोसिस। देख लेते हैं यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर जो हमारे लाइसोसोम होते हैं। तो देखिए लाइसोसोम का स्ट्रक्चर आप इस तरह से यहाँ पे बना सकते हैं। नॉर्मली कुछ नहीं करना है आपको, देखिए हमने तो बिल्कुल हैंड राइटिंग में इसको बनाया है जिससे कि आपको अच्छी तरीके से समझ आए। तो अगर आप देख सकते हैं इसको, मतलब आप स्क्रीन पे देख लीजिए कुछ इस तरह का हमारा ये दिखाई देता है। कुछ नहीं करना आपको, एक गोल घेरा बनाना है, साथ में करना है इस तरीके से आपको ये बना देनी है, इसको आप मेम्ब्रेन कह सकते हैं। साथ में ये जो हमारा ये वाला मेन पार्ट होता है इसको मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट प्रोटीन भी हम कह सकते हैं। ये क्या होता है हमारे यहाँ पे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम का मिक्सचर होता है जो इसके अंदर आप देख रहे हैं। ये हमारी क्या होती है आप देख रहे हैं ना इस तरह से कुछ रंगी थी, हमारी लिपिड लेयर होती है।
तो ये क्या होता है हमारे यहाँ पे लाइसोसोम का स्ट्रक्चर होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स फ्यूचर, यानी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स फ्यूचर यहाँ पे हम देखेंगे। आप चाहे तो इनको छोड़ सकते हैं डायरेक्टली, आप चाहे तो फंक्शन भी लिख सकते हैं। जैसे कि देख लेते हैं they are present in high number may be hundred. देखिए क्या होता है, एक cell के अंदर ये हंड्रेड भी एक तरह से पाए जा सकते हैं। मे बी का मतलब आप समझ रहे हैं पाए जा भी सकते हो, नहीं भी पाए जा सकते, इन्हें सिंगल cell यानी एक सिंगल cell के अंदर। नेक्स्ट हम देख लेते हैं they process nearly forty different enzyme. एक तरह से हम कह सकते हैं इसके पास जो होती है मतलब फोर्टी डिफरेंट टाइप के एंजाइम भी हो सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं substances that enter the lysosomes are acted upon by the different enzyme. देखिए मान लीजिए कोई भी एक तरह से सब्सटेंस वगैरह एक तरह से इसके पास जा रहा है, एंटर कर रहा है, तो एक तरह से क्या कर सकते हैं हमारे कुछ एंजाइम वगैरह उस पर एक्ट करेंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसके फंक्शंस। तो फंक्शन क्या क्या रहेंगे Lysosomes भी क्या क्या करने का ये वर्क करते हैं। जैसे कि lysosomes have the following function, following functions यहाँ पे इसके होते हैं। फर्स्ट हम देख लेते हैं provide defence against invading micro organism via circulating macrophages. हमारे माइक्रोफेजेस होते हैं कुछ हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी बैक्टीरिया वायरस वगैरह इसमें आ गए जो एक तरह से इन्वेडिंग हमलावर होते हैं, तो उससे एक तरह से प्रोवाइड करते हैं यानी डिफेंस करने का वर्क करते हैं जो हमारी cell होती है उसको। नेक्स्ट हम देख लेते हैं help dissolve blood clot and thrombi. देखिए क्या होता है बॉडी में ब्लड का क्लोट नॉर्मली हम कहते हो थक्का, खून का जम जाना, तो उसको एक तरह से क्या करने में उसको मतलब डिजोल्व करने में भी यहाँ पे हेल्प करते हैं। अब ब्लड क्लोट क्या होता है तो इसको आगे जो हमारा ब्लड वाली यूनिट आएगी उसमें इसको डिटेल में हम पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं हेल्प टू केराटिनाइज स्किन। तो देखिए इसमें भी हेल्प करते हैं। साथ में कोज दी स्पर्म, ये स्पर्म नॉर्मल जिनको हम कहते हैं शुक्राणु, उनको एक कोज करते हैं टू पिनिट्रेट, पिनिट्रेट यानी भेदने के लिए किस चीज़ को, दी ओवम। तो ये जो हमारी कंडीशन होती है हमारी प्रेगनेंसी से पहले वाली होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं डाइजेशन ऑफ योल्क, यानी क्या करते हैं योल्क का डाइजेशन करते हैं ड्यूरिंग एम्ब्रियोजेनेसिस यानी भ्रूण जनन के दौरान। साथ ही में रेस्टोरेशन ऑफ बोन्स, बोन्स को रेस्टोरेशन यानी उनकी मरम्मत करने का भी ये वर्क करते हैं। साथ ही में हेल्प इन रीएब्जॉर्प्शन, देखिए एक तो होता है रीएब्जॉर्प्शन, एक होता है रीएब्जॉर्प्शन, एक तो ओनली एब्जॉर्प्शन है, एक है रीएब्जॉर्प्शन यानी दोबारा एब्जॉर्ब करना किस चीज़ का, वाटर का। And small molecules in kidney, तो किडनी के अंदर से जो एक तरह से स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं और साथ ही में जो हमारी यूरिन ब्लेडर यानी मूत्राशय होता है उसके जो एक तरह से स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं वाटर को, उसको रीएब्जॉर्प्शन करने का भी वर्क यहाँ पे किया जाता है। Provide nutrition via autophagy during starvation. देखिए सीधा सीधा हम कह सकते हैं जब बंदा खाने को नहीं खाता है तो क्या होता है, बॉडी अपने आप को खाती है, यानी बंदा अगर बाहर से खाना नहीं खा रहा है तो एक तरह से जो इंसान की बॉडी है तो बॉडी बॉडी को खा लेती है, जिससे क्या होता है एक तरह से मतलब भूख तो कहीं ना कहीं से बॉडी अपनी पूरी करेगी, क्योंकि अभी जितनी हमारी सेल्स वगैरह होती हैं उनको एक तरह से अपनी फंक्शनल करना है, उसको वर्क करना है। तो जितना आप यहाँ फंक्शन देख रहे हैं ऐसी थोड़ा ही ना हो रहा है, पीछे से इनको एनर्जी मिल रही है जब हो रहा है। तो क्या होता है मतलब खाना बॉडी में अगर आप नहीं खा रहे हैं तो कि एक तरह से बॉडी बॉडी से अपना खाना बना लेती है। तो इस तरह की हमारी पूरी ये प्रोसेस होती है।
देन चलिए नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब हमारे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होते हैं, इनको चलिए स्टेप बाय स्टेप हम देख लेते हैं। जैसे कि अंतर्द्रव्य जालिका, ये हम इसको हिंदी में कहते हैं। अब पहले हम देख लेते हैं इसकी लोकेशन। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ cell में ये क्या होती है, हमारी यहाँ पे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है। यहाँ पर हमने स्मूथ लिखा हुआ है, लेकिन क्या होती है हमारी टू टाइप की होती है, रफ और स्मूथ। तो ये तो हम आगे इसमें समझेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख लेते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी ई आर, शॉर्ट फॉर्म में हम इसको ई आर कह देते हैं। इस द नेटवर्क, ये क्या होता है, एक तरह से एक नेटवर्क होता है ऑफ टिनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स। तो क्या होता है हमारे जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी ई आर होती है, ये एक नेटवर्क होता है किस चीज़ का, टिनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स का। टिनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर जैसे कि आप देख सकते हैं टिनी यानी छोटे छोटे हमारे कुछ स्ट्रक्चर होते हैं जो एक तरह से पूरा यहाँ पे ये नेटवर्क यहाँ पे फॉर्म करते हैं, विच स्कैटर्ड एक इन दी साइटोप्लाज्म। तो देखिए सीधा सीधा हम कह सकते हैं हमारे जो क्या है यहाँ पे ये cell है, ये क्या एक तरह से पूरा साइटोप्लाज्म भरा हुआ है। तो इसके अंदर एक तरह से हमारी क्या है, जो हमारी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये एक तरह से प्रेजेंट है। तो यही वाली पूरी प्रोसेस हमारी होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं endoplasmic reticulum is of two type. क्या होता है हमारे टू टाइप का होता है। टू टाइप कौन से होते हैं, फर्स्ट हमारा होता है यहाँ पे रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसके शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे होती है आर ई आर। नेक्स्ट हमारा होता है स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको यहाँ पे एस ई आर के नाम से भी हम जानते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसका स्ट्रक्चर। अब देखिए स्ट्रक्चर यहाँ पे मैंने हमने सारे स्ट्रक्चर कोई भी आपको स्क्रीनशॉट से नहीं दिया है जिससे कि आपको एग्जाम में परेशानी हो। हमने बिल्कुल इसको हैंड राइटिंग में बनाया जिससे कि आप भी इसको थोड़ा सा मोटिवेट आपको मिल सके किस तरह से बना हुआ है, जिससे आप इजीली इसको बना सकें। तो आपको कुछ नहीं करना है, गोल घेरा टाइप में आपको बनाना है, साथ में कुछ इस तरह से आपको ये करना है। लेकिन देखिए यहाँ पे आपको कनेक्ट ज़रूर करना है, क्योंकि कनेक्ट जो है एक तरह से नहीं होगा तो एक तरह से मतलब हमारा जो पूरा क्या है ना, हमने नेटवर्क बनता है तो नेटवर्क हमारा यहाँ पे नहीं बनेगा, यानी हमारे पूरे ही अलग अलग पोर्शन हो जाएगा। अब ये क्या होता है, हमारा न्यूक्लियस होता है। तो देखिए हमारा जो होता है यहाँ पे न्यूक्लियस जो, जैसे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं ये क्या है हमारा यहाँ पे न्यूक्लियस है। अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा साइड बना, लेकिन क्या होता है देखिए इस तरह से हमारी ये कनेक्ट होते हैं यानी न्यूक्लियस के चारों तरफ। तो इस तरह से हमारे क्या होते हैं गोल्गी बॉडी, सॉरी यहाँ पे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रही होगी ये वाली, ये जो ब्लैक ब्लैक आपको पॉइंट दिख रहे हैं ये क्या हमारे राइबोसोम्स है, जो एक तरह से इसके ऊपर वाली सरफेस पे प्रेजेंट होते हैं, जैसे हम आगे देखेंगे। तो ये तो होगा हमारे यहाँ पे जो हमारे आर ई आर हो गए, यानी एक तरह से रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये हमारे हो गए यहाँ पे एस ई आर यानी स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो इसके ऊपर हमारे राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं सरफेस पे, इसके ऊपर एक तरह से नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते, चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट हमारे हो गए यहाँ पे रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, चलिए देख लेते हैं। Has ribosomes on its surface, क्या होते हैं भाई इसके सरफेस पे यहाँ पे राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। एंड फंक्शंस, और ये फंक्शन क्या होता है इसका, in the synthesis of protein, एक तरह से प्रोटीन की सिंथेसिस करने में ये मेन रोल यहाँ पे अदा करते हैं, जो यहाँ पे रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। देन चलिए सेकंड यहाँ पे हम देख लेते हैं स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब ये जो हमारे होते हैं एक तरह जैसे कि आप देख सकते हैं एस ई आर यानी स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो देखिए इनकी सरफेस पे कोई भी एक तरह से राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो चलिए इसको देख लेते हैं। The membranes of S E R do not contain ribosome, कोई भी राइबोसोम एक तरह से कंटेन नहीं करती है। And help in the metabolism of carbohydrate and lipid, और एक तरह से देखिए यहाँ पे हमने देखा था राइबोसोम इसकी सरफेस पर प्रेजेंट थे, इस वजह से एक तरह से हमारी जो फंक्शन थे इसके सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन, इसमें एक तरह से इसके फंक्शन थे, लेकिन यहाँ पे कोई भी राइबोसोम प्रेजेंट नहीं है, इसलिए एक तरह से जो मेटाबॉलिज्म होता है यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स का और लिपिड्स का, उसमें एक तरह से मेन रोल ये यहाँ पे अदा करती है। साथ में they are involve in the synthesis of steroid hormone in testis. Testis के अंदर एक तरह से जो स्टेरॉइड हार्मोन होता है उसके सिंथेसिस में एक तरह से मेन रोल यहाँ पे ये अदा करती है। नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं इसके फंक्शंस। जो हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है इसके क्या क्या यहाँ पे फंक्शंस होते हैं। जैसे कि फर्स्ट हम देख लेते हैं द ई आर यानी endoplasmic reticulum perform the following functions. कौन कौन से फंक्शंस होते हैं? It act as a structural framework. एक तरह से हम कह सकते हैं देखिए कंकाल रूपरेखा होती है ऑफ द साइटोप्लाज्म यानी कोशिका द्रव्य की। तो इस तरह से आप समझिए क्या हमारा एक तरह से cell का स्ट्रक्चर है। इसके अंदर क्या हमारा जो द्रव यहाँ फ्लूइड भरा होता है इसको हम क्या कहते हैं साइटोप्लाज्म, यानी cell के अंदर है तो हमारा साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस के अंदर हमारे होता है तो न्यूक्लियोप्लाज्म। तो आगे हम देखेंगे उसको। तो एज ए क्या है ये एक तरह से रूपरेखा यहाँ पे ले रखी है किस चीज़ की, इसने स्ट्रक्चर यानी सीधा सीधा कहते हैं कंकाल की फॉर्म में। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे ये होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं protein synthesised by the its surface bound. देखिए जिस तरह हमने आपको बताया एक तरह से प्रोटीन की सिंथेसिस में वर्क करता है, जो इस पर प्रोटीन पर बाउंड एक तरह से इस पर राइबोसोम होते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है collected and stored by the R E R. हम देख लेते हैं it has different metabolic enzyme. देखिए इसके पास क्या होते हैं डिफरेंट टाइप के मेटाबॉलिक एंजाइम्स होते हैं which help in the synthesis of phospholipid, जो एक तरह से हेल्प करते हैं यहाँ पे सिंथेसिस में किस चीज़ की, फॉस्फोलिपिड्स की, और साथ ही में कोलेस्ट्रॉल की और साथ में ट्राइग्लिसराइड्स की। नेक्स्ट हम देख लेते हैं एस ई आर। अब देखिए एस ई आर हमारा हो गया smooth endoplasmic reticulum found in the liver, एक तरह से लीवर के अंदर ही पाया जाता है और हेल्प करता है in the synthesis of glycogen और साथ ही में लिपोप्रोटीन की। अब देखिए हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गया।